Hello जी, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। आपका स्वागत है मेरे चैनल 222 Tarot Hindi Urdu पे। Welcome, welcome on my channel. तो आज हम रीडिंग करेंगे पिक अ कार्ड। आपने अपना डेट ऑफ बर्थ चूज़ करना है, ठीक है। आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसके लिहाज से आपने अपना कार्ड चूज़ करना है और उसमें हम देखेंगे what is coming next in your life, आपकी लाइफ में क्या होने वाला है नेक्स्ट जो आप एक्सपीरियंस करेंगे बहुत जल्द with in three months. Three months में नेक्स्ट थ्री मंथ्स की रीडिंग है ये। जब भी आप देखेंगे timeless है, ये timeless रीडिंग है। इन थ्री मंथ्स में जब भी आप रीडिंग देखेंगे तो ये आपके साथ रेजोनेट करेगी। What is coming next in your love life, in your career, या ओवरऑल आपकी लाइफ में क्या चेंज आ रहा है, या क्या GOOD NEWS आपको मिल सकती है, या क्या ब्लेसिंग मिल सकती है, या क्या चेंज आ रहा है जो आपको एक्सपीरियंस करना पड़ेगा। इस रीडिंग को सब लोग देख सकते हैं जो सिंगल हैं या रिलेशनशिप में हैं या आप किसी सिचुएशनशिप में हैं या आप मैरिड भी हैं। इस रीडिंग को सब लोग देख सकते हैं। आपने सिर्फ अपना डेट ऑफ बर्थ चूज़ करना है और उसी के लिहाज से आपने अपनी पाइल चूज़ करनी है और मैं मिलूँगी आपसे आपकी रीडिंग पे। आपने क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, नोटिफिकेशन बेल को दबाइए, आम, और मुझे टिकटॉक पे भी फॉलो करें अगर आप कर सकते हैं। अगर Instagram पे ज़रूर मुझे फॉलो करें, मैंने आपको लिंक डाल दिया है Instagram का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे मुझे फॉलो करें। स्पेशली आप लोगों के लिए मैंने वहाँ पे चैनल बनाया है, अकाउंट बनाया है, तो आप उस चीज़ को मुझे वहाँ पे फॉलो करें, ठीक है। आम, आपके सामने है पाइल्स, आप चूज़ कर लीजिए। आपको थंबनेल में, पिक्चर में भी ऑलरेडी नज़र आया होगा। तो आपने अपनी ये वन पाइल है, ये सेकंड पाइल है और आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ चूज़ करनी है। आपके सामने ही मैं लाइव रीडिंग करूँगी, शफलिंग करूँगी। और हमेशा मैं कहती हूँ जैसे कि ये जनरल रीडिंग्स हैं, तो अगर आपके साथ रेजोनेट्स करे, आपको लगे कि ये आपकी सिचुएशन है, आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, प्रे कर रहे हो, तो कमेंट बॉक्स में इसको क्लेम कीजिए कि यस मैं इस चीज़ को क्लेम करती हूँ कि मुझे ये चीज़ चाहिए और मैं प्रे कर रही हूँ तो मुझे ये चीज़ मिलेगी। जिनको डाउट है, जो कंफ्यूज हैं, ये रीडिंग आपके लिए नहीं है, ये चैनल आपके लिए नहीं है। आप डेफिनेटली और बहुत अच्छे चैनल्स हैं, वहाँ देख सकते हैं, रीडिंग देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग गाइस। जी, पाइल नंबर वन देखते हैं आपकी रीडिंग में क्या है। जिनकी डेट ऑफ बर्थ ये हैं, welcome on your reading. आपने ये वाली पाइल चूज़ की है नंबर वन, जिसमें आपकी ये date of birth, date of births हैं, तो welcome on your reading. देखते हैं कि आपकी इस कार्ड में स्पेशली थीम क्या है। उसके बाद हम रीडिंग देखेंगे कि आपके लिए नेक्स्ट थ्री मंथ्स में क्या हो रहा है, लव लाइफ में, कैरियर में, या क्या चेंज आपकी लाइफ में आ रहा है जो आप एक्सपीरियंस करेंगे। Let's see. So we have the strength card. तो आप में से काफ़ी सारे लोग लियो हो सकते हैं, या आपका सन मून राइजिंग या कहीं पे भी लियो की प्लेसमेंट हो सकती है आपके बर्थ चार्ट में, ठीक है। आप कैट लवर हो सकते हो, या आपकी आ, हो सकता है कि आप में से काफ़ी सारे लोग कैट अडॉप्ट करो एज अ पेट, ठीक है। कोई भी पेट हो सकता है, स्पेशली कैट हो सकता है, आप उसको अडॉप्ट करो, या आप, आप सोच रहे हो कि आप आ, के पास पेट होना चाहिए आपको, या आपको पेट रखना चाहिए ताकि आप अपना ज़्यादातर टाइम स्पेंड कर सको अपने पेट के साथ।
ठीक है। तो अब मज़ीद देखते हैं, टैरोट से रीडिंग देखते हैं। यहाँ पे स्ट्रेंथ है, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपको इंपॉर्टेंट डिसीजन लेने पड़ेंगे नेक्स्ट थ्री मंथ्स में, क्योंकि ये स्ट्रेंथ जो है वो डेफिनेटली आपकी इनर स्ट्रेंथ की बात करता है। तो कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट डिसीजन हैं जो आपको लेना ज़रूरी हैं, इंपॉर्टेंट है लाइफ के, जिसमें आपकी स्ट्रेंथ जो है वो टेस्ट की जाएगी कि आप आया वो डिसीजन अपने तौर पे ले सकते हो या आपको किसी की हेल्प की ज़रूरत है। लेकिन यहाँ पे बोला आपको यही जा रहा है कि आप अपनी मर्ज़ी से और अपनी फीट्स पे खड़े होके आप खुद इंडिपेंडेंट होके अपनी लाइफ के डिसीजन लीजिए, या ले, या आपको लेने चाहिए नेक्स्ट थ्री मंथ्स में, ठीक है। अब टैरोट से देखते हैं कि आपके लिए क्या है, उसके बाद हम ऑरेकल्स कार्ड भी देखेंगे मज़ीद आपके लिए नेक्स्ट थ्री मंथ्स में क्या होने वाला है। Let's see. So we have the world card. Yes, definitely. Ace of Wands, interesting. We have uh, the Fool and we have Six of Cups. Wow. Bottom of the deck हमारे पास है फोर ऑफ पेंटिकल्स। ओके, तो आप में से काफ़ी सारे लोग, um, एक चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है, आपको अपने फाइनेंसिस को सेव रखना है with the four of pentacles. फजूल खर्ची नहीं करनी नेक्स्ट थ्री मंथ्स में, ठीक है, क्योंकि हो सकता है आप लोगों के हाथ बहुत फजूल खर्च हैं या आप लोग बहुत फजूल चीज़ों पे अपने पैसे को खर्च करते हैं या उड़ाते हैं, तो आपको इन चीज़ों को अब सीखना है कि पैसे को सेव कैसे करना है, ठीक है। With the four of pentacle save saving करें, अपने फाइनेंसिस को संभालें, और जिनकी जॉब नहीं है, ठीक है, उनको डेफिनेटली यहाँ पे जॉब मिलेगी with the ace of wands. एक न्यू अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी, ठीक है, जॉब की एक न्यू ऑफर, या आपको खुद जाके विद द फूल कार्ड ये रिस्क लेना पड़ेगा। ऐसे नहीं आपके पास आएगा, घर में कोई नहीं आता आपको नॉक करता डोर पे कि जॉब आ गई है ले लो, ठीक है ना। <laughs> घर घर पे जो सिर्फ नॉक करते हैं वो पिज़्ज़ा डिलीवरी होती है या आपका पार्सल होता है, जैसे आप ऑनलाइन कोई शॉपिंग करते हैं, ठीक है। जॉब नहीं आती घर पे, ठीक है, जॉब नहीं आती घर पे, ना ही लवर आपके घर पे आएगा कि या <laughs> कोई आपके घर नहीं आएगा आपको कहने के भी I love you, you know. Effort करनी पड़ती है, दोनों तरफ से एफर्ट ज़रूरत होती है। और अगर ये जॉब की ज़रूरत है, जॉब की जगह है या आपको अपॉर्चुनिटी क्रिएट करनी है, तो भैया आपको डेफिनेटली नेक्स्ट थ्री मंथ्स में ये स्ट्रेंथ यही इसलिए बोल रहा है कि डिसीजन लेने पड़ेंगे इंपॉर्टेंट थ्री मंथ्स, आपको कोई चीज़ रिस्क लेनी पड़ेगी, आपको कोई न्यू न्यू एडवेंचर पे जाना पड़ेगा, न्यू कैरियर फील्ड की तरफ जाना पड़ेगा, कोई ऐसी चीज़ करनी पड़ेगी जो आपने पहले एक्सपीरियंस नहीं की, लेकिन ये एक रिस्क है जो आपको लेना पड़ेगा विद अ फुल कार्ड। एक रिस्क है, एक एक आपको एक लीप ऑफ फेथ है कि मुझे ये चीज़ करनी है, आ, मुझे ख़ुद पे ट्रस्ट है, मैं करूँगी या करूँगा, तो करना पड़ेगा बेटा, ये तो करना पड़ेगा अगर पैसा चाहिए तो। और एक और चीज़ यहाँ पे है, आ, मैं देख रही हूँ यहाँ पे, आ, आप आप कैप्रिकॉन हो सकते हैं, Taurus, Virgo, Leo, Aquarius, Scorpio. Aquarius की एनर्जी बहुत स्ट्रांग है यहाँ पे। आप वाटर साइन भी हो सकते हैं, आप फायर साइन भी हो सकते हैं, ठीक है। और जो मैंने साइन बताए हैं ये वो वाले साइन है, ये साइन आपके कहीं पे भी चार्ट में हो सकते हैं, ठीक है। अब एक चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है, अगर मैं लव की बात करती हूँ तो ये रिकन्सिलिएशन है, ठीक है। कुछ लोगों के लिए ये रिकन्सिलिएशन है क्योंकि विद the six of cups ये पास्ट वाला लवर होता है, ठीक है। आपने ऑलरेडी शायद इस इंसान को आ, मुझे नहीं लगता कि आपने डेट किया था इस इंसान को, ठीक है, इसको डेट नहीं किया आपने, लेकिन आप इसे लव करते थे या आपने फीलिंग एक्सप्रेस की हैं या आप चाहते थे कि आप इसको डेट करो, या आपका क्रश भी हो सकता है। आप with the four of pentacles मुझे लगता है ये इंसान आम, कोई बचपन का फ्रेंड भी हो सकता है या आप इस इंसान को काफ़ी अरसे से जानते थे, ठीक है। लेकिन फोर ऑफ पेंटिकल्स मुझे नहीं लगता कि इस इंसान ने अपनी फीलिंग एक्सप्रेस की थी या आप दोनों ने डेट किया था, लेकिन अब ये इंसान आपके पास आएगा with a fool card and ace of wands, या एक यूनिवर्स की तरफ से एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी, आप दोनों का फिर एक दूसरे के सामने आमना सामना होगा, ठीक है। फेस टू फेस आप कहीं मिलते हो और अचानक से ही ये एक प्लान है गॉड का कि आप एक दूसरे के सामने फिर से आओ। It's like a old flame, एक एक पुराना जैसे लव था या फर्स्ट लव था या ओल्ड क्रश था, वो फिर से जाग जाएगा इस इंसान को देख के, या इस इंसान की फीलिंग्स आपको देख के फिर से पैशनेट हो जाएंगी, आपकी तरफ अट्रैक्टिव हो जाएगा ये इंसान, ठीक है। तो इस तरह की एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। और कुछ लोगों के लिए ये रिकन्सिलिएशन है पास्ट वाले लवर से, ये इंसान आपकी तरफ आएगा, ये इंसान आपके साथ रिलेशनशिप चाहता है। और जो लोग टोटली सिंगल हैं, उनकी लाइफ में कोई भी नहीं था पास्ट से, तो ये नया इंसान है। ऑब्वियसली ये इंसान आपकी लाइफ में थ्रू फ्रेंड्स, थ्रू फ्रेंड्स मुझे फ्रेंडशिप नज़र आ रही है, थ्रू फ्रेंड्स या आपके फ्रेंड्स या आपकी फैमिली फ्रेंड्स हैं, या वर्क के थ्रू भी हो सकता है, आपके कुलीग हैं, कहीं पे पार्टी है, कोई इवेंट है, आप वहाँ जाते हो, और यहाँ कोई, मुझे यहाँ पे एक किस्म का सेमिनार भी नज़र आ रहा है, जैसे कोई फेस्टिवल होता है, ठीक है, कोई फेस्टिवल है या कोई इवेंट है, वहाँ पे आप जाते हो, किसी की शादी भी हो सकती है, आप वहाँ जाते हो और वहाँ पे इस इंसान की मुलाकात आपसे हो सकती है। तो जाइएगा ज़रूर, या आपको कोई इंट्रोड्यूस करवाएगा, योर फ्रेंड्स, फैमिली, कुलीग, कोई आपको इंट्रोड्यूस करवाएगा इस इंसान से। Now we also have the world card. ये उन लोगों के लिए है जो ऑलरेडी लव में थे, तो आप एक ने एक साइकिल कंप्लीट किया इस इंसान के साथ, आप, आपने, आपने शायद इस रिलेशनशिप से आपको लगा सब कुछ ख़त्म हो गया, दोबारा नहीं कोई चांस, लेकिन ये इंसान वापस आएगा। आप हो सकता है लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन में भी हो, ठीक है, ये इंसान आपसे हो सकता है इंटरनेट पे बात करे पहले, या आपको मैसेज करे आपकी कोई प्रोफाइल पे, सोशल मीडिया अकाउंट्स पे, अगर आप वहाँ पे एक्टिव हो, और अगर नहीं हो तो ये इंसान हो सकता है कहीं दूर से आया होगा, ये भी हो सकता है, डिफरेंट स्टेट हो सकता है इस इंसान का, डिफरेंट कंट्री भी हो सकता है। कुछ लोगों के लिए आप आउट ऑफ रेस हो गए, मतलब आप दोनों का मतलब डिफरेंट बैकग्राउंड होगा या कल्चर या आपका रिलीजन डिफरेंट है या कुछ डिफरेंस है आप दोनों के दरमियान में, ठीक है। तो जिसके लिए स्ट्रेंथ की ज़रूरत है, इसका मतलब आपको इंडिपेंडेंट होना पड़ेगा, आपको ये डिसीजन लेना पड़ेगा कि आप इस इंसान को अलाउ करते हो या नहीं, येस बोलते हो या नहीं, ठीक है। लेकिन मुझे लगता है कि काफ़ी सारे लोग, आपने पेशेंस रखा, आपने इस इंसान पे गिव अप नहीं किया, आपने अपने रिलेशन, आपको यकीन था कि ये इंसान आएगा क्योंकि आपको लगा कि ये आपका सोलमेट है तो डेफिनेटली आ रहा है। और जो लोग सिंगल हैं, आपको भी यकीन था कि आपकी लाइफ में ज़रूर कोई आएगा। ये इंसान सिक्स मंथ्स से वन ईयर के अंदर अंदर आपके आएगा। मुझे लग रहा है कि काफ़ी सारे लोग इसको, इस इंसान को समर में मिलेंगे। ये समर में इंसान आपकी, जब आप इस वीडियो को देख रहे हैं, वन वीक से सिक्स वीक्स तक ये इंसान आएगा आपकी लाइफ में, या समर वाले सीज़न में, जब भी समर होगा, गर्मियाँ, समर का सीज़न, ठीक है। और कुछ लोगों के लिए by the end of the year आपकी इस इंसान से मुलाकात होगी। और अब मैं बात करूँगी कैरियर की मैं जो बात कर रही थी, जॉब की, डेफिनेटली न्यू अपॉर्चुनिटी है, लेकिन आपको रिस्क लेना पड़ेगा। डेफिनेटली आपकी एफर्ट यहाँ पे ज़रूरत है। हो सकता है आपको ट्रैवल करके कहीं जाना पड़े, ठीक है, तो आपको ज़रूर जाना पड़ेगा, आपको वहाँ पे इंटरव्यू देना पड़ेगा या आपको वहाँ पे प्रेजेंट होना पड़ेगा। जो कुछ भी करना है आपको ये अपॉर्चुनिटी लेनी ही लेनी है, गिव अप नहीं करना। पैशन है, डिज़ायर है तो डेफिनेटली आप कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन पैशन नहीं है, लेजीनेस है, सुस्ती है, ये चीज़ आपको खुद आके मिले ऐसे नहीं हो सकता। या आपके फ्रेंड्स हेल्प करें या कोई और आपको हेल्प करे, नो, ऐसे नहीं होगा, खुद लेने पड़ेंगे डिसीजन। ये आपकी रीडिंग बोल रही है। और कुछ लोगों के लिए ये आउट ऑफ कंट्री जॉब भी हो सकती है, या कोई इंटरनेट पे भी जॉब हो सकती है, या कोई ऐसा काम हो सकता है बिजनेस जो आप इंटरनेट पे करेंगे या आउट ऑफ कंट्री है। या मुझे नज़र आ रहा है यहाँ पे ये उन लोगों के लिए है जो बाहर जाना चाहते हैं, ठीक है। आप बाहर जाना चाहते हो स्टडी को लेके या पैसे को कमाने के लिए, लाइक कैरियर के लिए, या कुछ लोगों की शादी भी बाहर हो सकती है। मतलब ये जो आपका लवर है, ये जो पार्टनर है, वो आउट ऑफ कंट्री शायद आपको शादी के बाद ले जाएगा या ऑलरेडी ही आउट ऑफ कंट्री से है, बाहर से है। मुझे नज़र आ रहा है कुछ लोगों के लिए। अगर कंट्री नहीं है तो डेफिनेटली आपसे बहुत डिस्टेंस पे है ये इंसान, आपके सिटी का नहीं है ये जो भी है, ठीक है। कहीं आप ट्रैवल करते हो वर्क के लिए या शादी पे जाते हो, जैसे मैंने कहा कोई इवेंट है, फेस्टिवल है, या वैसे ही आप किसी एडवेंचर के लिए, फ़न के लिए कहीं जाते हो, कहीं ट्रैवल करने, तो हो सकता है वहाँ मुलाकात हो जाए इस इंसान से। या आपके लिए मैसेज है इट्स अप टू यू, तो चाहे लव है चाहे आपका कैरियर है, it's all up to you honey. ये सब कुछ आप पे डिपेंड करता है कि आप इस अपॉर्चुनिटी को आ, कैसे यूज़ करते हो, ठीक है। मेरा काम है बताना, आपका काम है यूज़ करना। करेंगे तो एक्शन लेंगे, करेंगे तो आपके हाथ में है, नहीं करेंगे तो मेरा काम तो बताना है आपको, मैं तो सिर्फ गाइड कर सकती हूँ आपको यहाँ पे। और अगर मैं अब मैं हेल्थ की भी बात करूँगी, यहाँ पे रिकवरी आ रही है, तो डेफिनेटली जिन लोगों के हेल्थ इश्यूज़ हैं मुझे वो हेल्थ रिकवरी नज़र आ रही है। जो कुछ लोगों के लिए प्रेगनेंसी भी मुझे नज़र आ रही है, सिक्स मंथ्स से वन ईयर, हो सकता है आपका सेकंड बेबी है या आपका फर्स्ट बेबी है, तो प्रेगनेंसी भी नज़र आ रही है मुझे यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे रिकवरी है हेल्थ की। We have a yes, तो आपका जो भी क्वेश्चन है आंसर येस है एंजल्स की तरफ से। आपकी हर वो ख्वाहिश जो आप ड्रीम चाह रहे हो वो पूरा होगा, लेकिन again it's up to you. Destiny को क्रिएट करना पड़ता है, आपके दरवाजे पे नहीं आती वो क्रिएट करने, वो उन लोगों को मिलती है जो खुद पहले ही किस्मत में उनकी लकी होते हैं, ठीक है, या उनके कोई गॉड फादर पेरेंट्स वगैरह होते हैं कोई उनको हेल्प करने वाले। तो जिनको खुद करनी होती है मेहनत उनको डेफिनेटली एक्शन लेना पड़ता है और अपने लिए ये अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करनी पड़ती हैं और फॉलो करना पड़ता है अपने पैशन को, एक आइडिया को कि मुझे ये चीज़ करनी है, ये मेरे दिमाग में है, मैं ये करना चाहती हूँ, मैं करना चाहता हूँ। A year from now, a year from now हो सकता है आपकी शादी होगी, फिक्स होगी, या आप मैरिड होंगे, या अ ईयर फ्रॉम now हो सकता है एक साल के बाद जब आप ये रीडिंग देख रहे हो तो आप ऑलरेडी किसी के साथ होंगे, रिलेशनशिप में होंगे अपने पार्टनर के साथ जिसका आपको वेट है, या आप मूव ऑन कर गए होंगे, कोई न्यू लवर आपकी लाइफ में आया हुआ होगा, ठीक है। और अगर आप टोटली सिंगल हैं तो डेफिनेटली मुझे लग रहा है कि आप रिलेशनशिप में जाएंगे। जो मैरिड हैं उनके लिए मुझे यहाँ पे बच्चा नज़र आ रहा है, प्रेगनेंसी नज़र आ रही है, second baby, first baby, travel भी यहाँ पे नज़र आ रहा है। जो लोग ट्रैवल करना चाहते हैं उनके लिए ट्रैवल नज़र आ रहा है। सेविंग करें डेफिनेटली, अगर आप सेव करेंगे तो ऑब्वियसली अभी से सेव करना शुरू कर दें तो हो सकता है सिक्स मंथ से वन ईयर तक आपकी स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं बाहर जाने के। अगर आप आउट ऑफ कंट्री जाना चाहते हैं या आउट ऑफ स्टेट जाना चाहते हैं या सिटी जाना चाहते हैं, ठीक है, यहाँ पे नज़र आ रहा है मुझे। और हेल्थ की रिकवरी भी मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है उन लोगों की जिनकी हेल्थ के इश्यूज़ थे, आपकी हेल्थ मुझे इंप्रूव होती हुई नज़र आ रही है, ठीक है, चेंज होती हुई नज़र आ रही है। आपको थोड़ा सा फ्रेश एयर की भी ज़रूरत है, ट्रैवल या एडवेंचर की भी ज़रूरत है, तो आप ज़रा अपने आप को अपनी अच्छी जगह पे लेके जाएं, अपने आप को ट्रीट करें अगर आप कर सकते हैं। पैसा तो लगेगा ऑब्वियसली, लेकिन अपनी रिकवरी के लिए हो सकता है आपको थोड़ा सा टाइम जाना चाहिए, कहीं पे कोई ट्रैवल करना चाहिए, पिकनिक पे जाना चाहिए, चाहे बच्चों के साथ है या फ्रेंड्स के साथ है या अपने साथ है, ख़ुद अकेले भी जा सकते हैं तो जाएं। थोड़ा सा रिकवरी, अपने आप को ज़रा इन्वायरमेंट चेंज करें, ये उन लोगों के लिए जो टेंशन में हैं, और अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं then go, okay. तो ये आपकी रीडिंग है, मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। Like, share and subscribe. Hello ji, pile number two जिनकी ये वाली डेट ऑफ बर्थ है, welcome on your reading. ये आपकी डेट ऑफ बर्थ हैं, देख लें आप, ठीक है, कंफर्म हो जाए आपको। तो welcome on your reading. देखते हैं नेक्स्ट थ्री मंथ्स में आपकी लाइफ में क्या चेंजेस आ रही हैं, love, career, health, social life, वैसे आपकी ओवरऑल लाइफ। देखते हैं ये कार्ड आपकी पूरी थीम को बताएगा कि आपको क्या करना चाहिए। Wow, we have dreams, wow. तो मुझे लग रहा है कि आप ऑलरेडी जो आपको ड्रीम्स आप देख रहे हो वो आपके पूरे होंगे। आपको एक साइन है, आपको एक ड्रीम मिल रहा है, आपको एक साइन मिल रहा है कि ये चीज़ आपकी होने वाली है, ठीक है। आपकी आपकी जो ड्रीम्स हैं वो पूरे होंगे नेक्स्ट थ्री मंथ्स में। आपका कोई ड्रीम है, आपकी कोई विश है, जो ख्वाहिश है वो पूरी होगी। और मुझे लगता है आप ऑलरेडी ड्रीम में देख रहे हो कि ये चीज़ हो रही है, ठीक है। तो ये कंफर्मेशन है उन लोगों के लिए जो ऑलरेडी कुछ देख रहे हैं ड्रीम में, उनको ऑलरेडी फील हो रहा है कि आपकी लाइफ में ये चीज़ आ रही है या होने वाली है। तो कॉन्ग्रेचुलेशन, आप बहुत जल्द ये अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस करेंगे कि आपका जो ड्रीम है वो पूरा होगा। जो भी आप ड्रीम में देख रहे हो वो एक साइन है आपके लिए यूनिवर्स की तरफ से, ठीक है। उस पर अटेंशन पे कीजिए अपने आप को। और मुझे एक और चीज़ भी नज़र आ रही है, अगर आपको आ, कोई चीज़ भी विश करनी है, प्रे करनी है, आप कुछ मैनिफेस्ट करना है, तो फुल मून पे हमेशा इन पाइल के लिए, इन बर्थडे पे जिनकी भी डेट ऑफ बर्थ है, आप फुल मून पे हमेशा अपनी चीज़ों को मैनिफेस्ट किया कीजिए। मैं बहुत जल्द चैनल पे मैनिफेस्टेशन के तरीके भी बताऊंगी आपको, और आपको ये बताऊंगी कि किस तरह आप अपनी लाइफ में चीज़ों को मैनिफेस्ट कर सकते हैं, स्पेशली ऑन न्यू मून और फुल मून। तो ये फुल मून वाली एनर्जी मुझे नज़र आ रही है जहाँ पे आपको फुल मून पे कुछ रिचुअल्स करने चाहिए, मैनिफेस्ट करना चाहिए, चाहे आपको अबंडेंस चाहिए, सक्सेस चाहिए, पैसा चाहिए, कैरियर में सक्सेस चाहिए, लव लाइफ में सक्सेस चाहिए, जो भी आपका ड्रीम है, आपकी ख्वाहिश है, उसको फुल मून पे किया करें, स्पेशली जिनकी ये डेट ऑफ बर्थ है। और मुझे एक नज़र भी आ रहा है कि आपका जो भी आपकी विश है या जो भी आपका ड्रीम है वो फुल मून पे पूरा होगा। जब भी कोई फुल मून आएगा तो आपका उसी फुल मून पे ही आपका ड्रीम पूरा होगा, या आप एक ड्रीम में कुछ देखोगे फुल मून पे, ख्वाब में कुछ देखेंगे, तो वो चीज़ आपके लिए एक साइन है यूनिवर्स की तरफ से कि ये चीज़ आपके लिए पूरी होने वाली है। Now let's see, tarot से देखते हैं आपके लिए क्या होने वाला है नेक्स्ट थ्री मंथ्स में for this pile. So we have a knight of swords, We have ten of swords. Oh my God, आप लोग एयर साइन हो, Gemini, Libra, Aquarius, two of cups, water sign and two of swords. या आप हो सकता है एयर साइन के साथ डील कर रहे हो लेकिन आप हो वाटर साइन, या आप हो सकता है वाटर साइन हो और एयर साइन के साथ डील कर रहे हो, या सॉरी आप वाटर साइन हो और एयर साइन, एयर साइन हो तो वाटर साइन, ये वाली एनर्जी नज़र आ रही है मुझे। या bottom of the deck page of swords, ace of swords. Look at this all air. Oh my God, Gemini, Libra, Aquarius. So आप में से काफ़ी सारे लोग, या ये सब कुछ टेंशन की बात है। आप लोग आ, ये, ये वाली पाइल बहुत ज़्यादा टेंशन लेती है। आप लोगों का सारा काम दिमाग से है। um, आप लोग बहुत ज़्यादा सोचते हैं, हो सकता है ओवर थिंकिंग करते हैं। आप लोगों को ट्रस्ट इश्यूज़ भी हैं, आप लोगों को बिलीव भी नहीं होता है, ठीक है, विद the ten of swords. तो हो सकता है बहुत सारी टेंशन्स हैं आपकी लाइफ में। आप हो सकता है कोई डिसीजन जब लेना होता है तब भी आप बहुत कंफ्यूज होते हैं with the two of swords and ten of swords कि मैं क्या करूँ, क्या ना करूँ, um, मुझे ये चीज़ करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, मुझे ये चीज़ छोड़नी चाहिए, नहीं छोड़नी चाहिए। अगर कोई आपसे बात भी करता है या आपकी तरफ अट्रैक्ट भी होता है या आपसे बात करना चाहता है तो आपको समझ नहीं आती कि इस इंसान की नीयत क्या है, क्या आप इस इंसान पर ट्रस्ट कर सकते हो या नहीं। तो सब कुछ आपके दिमाग से है। यहाँ पे ये चीज़ मुझे नज़र आ रही है। तो कोई आपके विद नाइट ऑफ सोर्ड्स है, एक कोई ऐसा इंसान है जिससे आपका झगड़ा हो सकता है या आपका झगड़ा ऑलरेडी इस इंसान के साथ हुआ हुआ है ऑलरेडी इस वक्त, इस वक्त आप इस इंसान से बात नहीं करें, ठीक है। um, या आपका लवर भी हो सकता है, फ्रेंड भी हो सकता है, या फैमिली का कोई इन्वायरमेंट भी हो सकता है जिसमें, या कुलीग भी हो सकता है, वर्क प्लेस भी हो सकती है जहाँ पे ये जिसकी वजह से आपको बहुत टेंशन है। ये कोई ऐसा इंसान भी हो सकता है जिसने आपको हर्ट किया था, आपको धोखा दिया, चीट किया, आपको ऐसा लगेगा कि आपको इस इंसान ने हर्ट किया है, तकलीफ़ दी है, आपके साथ सही नहीं किया, तो आपको गुस्सा आएगा। आप इस, इस ऑब्वियसली एक नॉर्मल इंसान को आता है, तो हो सकता है आपने गुस्से में इस इंसान को कुछ बोला या इस इंसान ने गुस्से में आपको कुछ बोला, आपकी वर्बल फाइट हुई, गालियाँ दी, गाली गलोच कुछ हुआ होगा इस तरह का, ठीक है। या आपने एक दूसरे को हर्ट किया वर्ड्स के साथ, कोई लड़ाई हुई है आपकी, अगर कोई फैमिली में इशू भी हुआ है, जैसे आप मैरिड हैं, किसी का आपका अपने हस्बैंड के साथ झगड़ा हुआ हुआ है या इन लॉज के साथ हो सकता है, तो प्लीज़ इस चीज़ को कंट्रोल कीजिएगा। अगर अभी नहीं हुआ हुआ तो हो सकता है नेक्स्ट थ्री मंथ्स में ये आपकी लाइफ में डिस्टर्बेंस लाए, तो कंट्रोल करना है आपने। अगर आपको पता है कि आपका पार्टनर या आपके इन लॉज या आपका फ्रेंड या आपका लवर इस तरह का है, आपसे लड़ता है, झगड़ता है, आपको हर्ट करता है, तो आप उसको वो मौका ही ना दो, ठीक है, कि वो आपसे उस तरह बात करे या आप खामोश हो जाओ। मुझे लगता है आप में से काफ़ी सारे लोग ऑलरेडी ही इस इंसान को छोड़ने के बारे में सोच रहे हो विद the two of swords. अगर ये आपका लवर है, गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड, या आपका अगर झगड़ा हो चुका है तो आपको समझ नहीं आ रही कि आपको इस इंसान का वेट करना चाहिए या मूव ऑन करना चाहिए। लेकिन आप में से काफ़ी सारे लोग ऑब्वियसली इस इंसान से आपका लव है, आपको लगता है कि आपका सोलमेट है, लवर है, आपको ये लगता है कि ट्रू लव है। कुछ लोगों को ये फ्रेंडशिप है, कुछ लोगों का ये हस्बैंड या वाइफ है, तो ऑब्वियसली प्रॉब्लम तो है यहाँ पे।
और अगर आपका ऑलरेडी इस इंसान के साथ झगड़ा था तो ये इंसान आपके पास आएगा और आप दोनों के दरमियान में ये झगड़ा सॉल्व हो सकता है with this communication with the page of swords, ठीक है। तो आप दोनों के दरमियान में कम्युनिकेशन होगा। मुझे नज़र आ रहा है एस ऑफ सोर्ड्स, कोई ट्रूथ भी है जो आपके सामने आएगा, आ, कोई छुपा हुआ कोई सच था, इस इंसान ने आपको नहीं बताया, इस इंसान से, इस इंसान ने आपसे झूठ बोला, आपको चीट किया, या कोई रीज़न है, कोई वजह है कि क्यों किया था इस इंसान ने, तो वो भी आपके सामने आएगा। या आप, ये इंसान आपको खुद आके शायद बताएगा, ये भी पॉसिबिलिटी है, या कोई आपको और बताएगा थ्रू his friends, family, किसी और से पता चलेगा आपको, लेकिन सच आपके सामने आएगा। Um, और हो सकता है आप में से काफ़ी सारे लोग ऑलरेडी इस इंसान को ड्रीम में देख रहे हैं, आपको फील हो रहा है कि ये इंसान आपसे बात करना चाहता है, कम्युनिकेशन करना चाहता है, लेकिन हो सकता है इस इंसान को समझ नहीं आ रही आपके पास कैसे आए, बात कैसे करे, कांटेक्ट कैसे करे। या आपका एक्स भी हो सकता है, ठीक है। कुछ लोगों के लिए आपका एक्स है, कुछ लोगों के लिए ये आपका पार्टनर है इस वक्त, ठीक है। अगर आप हस्बैंड वाइफ हैं तो आप दोनों सेपरेशन में हैं, अ, कोई झगड़ा हुआ है, प्रॉब्लम है, सेपरेशन है, ठीक है। यहाँ पे चीटिंग नज़र आ रही है मुझे, चीटिंग, हर्ट, अम, तकलीफ़ है यहाँ पे, मतलब इस इंसान ने आपको हर्ट किया विद द वर्ड्स, ठीक है। अम, आप दोनों ने एक दूसरे से झगड़ा किया वर्बली, एक दूसरे से बात करके जो झगड़ा होता है, या आपका किसी से झगड़ा हुआ है, ये भी चीज़ है, ठीक है। Let's see now और क्या है यहाँ पे। हेल्थ की मैं जैसे बात करूँ तो डेफिनेटली यहाँ पे हेल्थ के आपको नज़र आ रहा है, बहुत टेंशन है यहाँ पे। ये सिर्फ सिर्फ और सिर्फ टेंशन और कन्फ्यूजन की वजह से है, क्योंकि आप लोगों का काम ही दिमाग से है सारा। आप लोग दिमाग से सोचते हैं, हर वक्त आपका दिमाग एक्टिव रहता है, जिसमें आपको स्टॉप करने की ज़रूरत है। ये आपकी नेचर भी हो सकती है कि आपको गुस्सा बहुत आता है, आप बहुत हर्ट करते हो, गालियाँ देते हो, हो सकता है, क्योंकि होता है आजकल लड़के इस तरह के हैं, ठीक है। कंट्रोल नहीं होता, गाली दे दी, बदतमीज़ी कर दी, ठीक है। आपको नहीं समझ आ रही होती कि अगले इंसान को वो कितना हर्ट कर रहा है। तो वो आपके अपनों को जिसे आप लव करते हैं, आपकी फैमिली होती है या जो आपके क्लोज़ वन होता है, क्योंकि आपकी आदत बनी हुई होती है ना वो बात करने की, गुस्से में या उसमें आके हर्ट होके, तो आपको समझ नहीं आती, फिर आप अपने प्यारों को जो आपके लव्ड वंस होते हैं आप उनको हर्ट करते हैं। तो शायद आपको ये रियलाइज़ हो कि ये चीज़ गलत है, इससे आपके रिलेशनशिप ख़त्म हो सकते हैं, टूट सकते हैं, फ्रेंडशिप ख़त्म हो सकती है, लव ख़त्म हो सकता है, फैमिलीज़ में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो ज़रा ज़बान को कंट्रोल कीजिए, स्पेशली अगर आप एयर साइन हैं, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, और अपने दिमाग को भी कंट्रोल कीजिए ताकि आपकी हेल्थ भी ठीक रहे और आपकी मेंटल हेल्थ भी ठीक रहे, लोगों के साथ भी आपके झगड़े ना हो, प्रॉब्लम्स ना हो, ठीक है। और अगर आप इस तरह के इंसान से डील कर रहे हैं तो ये इंसान आपसे बात करेगा, कांटेक्ट करेगा, हो सकता है वापस आए, माफ़ी मांगे या आपको सच बताए अगर इस इंसान ने आपको हर्ट किया है तो, ठीक है। Let's see now. लेकिन कुछ लोगों के लिए आपके ड्रीम्स भी पूरे होंगे। अगर आप किसी तरह के वर्क में हैं तो आपकी किसी के साथ कोलेब्रेशन हो सकती है, बिजनेस पार्टनरशिप भी हो सकती है, ठीक है। यहाँ पे मुझे लगता है आप में से काफ़ी सारे लोग अभी स्टूडेंट्स हैं जिन जो ये वीडियो देख रहे हैं, या तो आप स्टूडेंट हैं या आपकी जॉब नहीं है जिसकी वजह से आप काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड रहते हो, टेंशन में रहते हो, ये भी पॉसिबिलिटी है। और अगर आपकी जॉब है तो आप फ्रस्ट्रेटेड हो क्योंकि आपकी लाइफ में लवर नहीं है, आप सिंगल हो, पार्टनर नहीं है, आपको टेंशन है कि कब होगी शादी।
फ्रेंड्स की हो रही है, सबकी हो रही है, मेरी क्यों नहीं हो रही? तो डेफिनेटली इस पाइल में फ्रस्ट्रेशन है, मेंटल फ्रस्ट्रेशन है, एक एक गुस्सा है, एक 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 एंग्रीनेस है, एक एक you know compare करना लो, लो, लोगों के साथ अपनी लाइफ को, एक गुस्सा है, एक टेंशन है, चाहे वो किसी और की वजह से आपकी लाइफ में हो रही है या आप आप खुद ऐसा रिएक्ट कर रहे हो जो भी आपकी मेंटल इशू है, ठीक है। तो उस पर आपने फोकस करने की ज़रूरत है, वो आपकी हेल्थ को बहुत अफेक्ट कर रही है। लेकिन जैसे मैंने कहा, कम्युनिकेशन मिलेगा किसी की तरफ से, सच भी किसी का सामने आएगा या कोई इंसान आपसे सच बोलेगा, ठीक है। ये चीज़ मुझे नज़र आ रही है। हेल्थ के यहाँ पे इश्यूज़ हैं, यहाँ पे डेफिनेटली अपने आप को फोकस करने की ज़रूरत है। Let's see, we have big happy changes या आपके लिए वेट कर रही हैं और होने वाली हैं आपकी लाइफ में, ठीक है। कोई जॉब या इंटरव्यू भी हो सकता है जो आपको देना पड़े जाके, ठीक है, with the page of swords here. और कोई न्यू एजुकेशन कोर्स है जो आपको करना पड़े, ये भी पॉसिबिलिटी है। आप हो सकते हैं कुछ और कोर्स करें, वो भी पॉसिबिलिटी है। और जो लोग, मैंने जैसे कहा, ऑलरेडी किसी न किसी तरह वर्क में है, फील्ड में, तो बिजनेस पार्टनरशिप आपके लिए बहुत इफेक्टिव रहेगी। तो बिग हैप्पी चेंजेस आपकी लाइफ में आने वाली हैं। कोई गुड न्यूज़, कोई change in your love life, in your career, आपकी हेल्थ में भी चेंज आ सकता है। या रिकन्सीडर, थिंक अबाउट it. अगर आपने किसी को हर्ट किया है तो प्लीज़ माफ़ी मांगें उस इंसान से, रिकन्सीडर, सोचें, क्योंकि रिश्ते को बचाने के लिए तो ऑब्वियसली माफ़ी मांगनी पड़ेगी अगर आपको लगता है कि आपकी गलती है। लेकिन अगर किसी और की गलती है और वो इंसान आपके पास आ रहा है माफ़ी मांगने और चाहता है कि आप उसको माफ़ कर दें, और उसने रियलाइज़ कर लिया है, क्योंकि आजकल रियलाइज़ करना भी एक बहुत बड़ी चीज़ है कि वो इंसान आपसे आके बात कर रहा है, रियलाइज़ कर रहा है, एटलीस्ट उसको रिग्रेट है, उस, उसको ये चीज़ फील हो रही है कि उसने गलत किया है। तो आप अपनी ईगो में मत रहना कि उस इंसान को कट कर दो, फिर उससे बदतमीज़ी करो या उस इंसान को हर्ट करो। तो यहाँ पे रिकन्सीडर करने की बात ये की जा रही है कि आप सोचो कि वो इंसान कितनी हिम्मत करके फिर वापस आ रहा है आपसे बात करने, या आपको कितनी हिम्मत करके उस इंसान को बोलना पड़ेगा। रिकन्सीडर, सोचें इस चीज़ को। अगेन यहाँ पे स्वॉर्ड आ रहा है, कम्युनिकेशन, ट्रूथ, एक्सप्रेस कीजिए अपने आप को। अगर किसी से लव करते हैं तो भी उस इंसान को एक्सप्रेस करें, शायद उस इंसान को समझ नहीं आ रही कि आप क्या चाहते हो उससे या आपको क्या चाहिए, या टेक एक्शन। तो डेफिनेटली लव में एक्शन की ज़रूरत होती है। अगले इंसान को समझ नहीं आती जब तक आप उसको क्लियरली एक्सप्रेस नहीं करते कि आपको क्या चाहिए। या अगर कोई आपके पास वापस भी आ रहा है या आपसे बात करना चाहता है, आप क्लियरली उसको बताओ। अगर आप उसे लव करते हो तो पास्ट वाले हर्ट को मत आने दो बीच में। आप उसको बताओ कि तुमने मुझे हर्ट किया है, अब अब अगर तुमने आ, इस इस फ्रेंडशिप में रहना है या रिलेशनशिप में रहना है या वापस आना है मेरी लाइफ में, तो प्रूव करना पड़ेगा विद योर एक्शन, ठीक है।
और या तो आप ये खुद किसी को बोलोगे या आपको एक्शन लेना चाहिए, इस इंसान को बताओ, क्योंकि लव आपको है डेफिनेटली आप चाहते हो कि ये फ्रेंडशिप को सेव करो, इस रोमांस को, इस रिलेशनशिप को सेव करो, ये जो भी फैमिलीज़ के दरमियान में प्रॉब्लम है, आप चाहते हो कि इस रिलेशनशिप में ये प्रॉब्लम ना आए, तो आप देखो ना कि प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम हमेशा दोनों तरफ से होती है, एक तरफ से नहीं होती है। अगर ये इंसान प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है तो आप उसको समझाओ, उसको बताओ कि ये चीज़ गलत है, मुझे ये चीज़ चाहिए। या आप अगर इस तरह से झगड़ा कर रहे हो और आपको रियलाइज़ हो गया तो आप प्लीज़ बात करो उस इंसान से, उसको एक्सप्रेस करो कि और एक्शन लो उस इंसान की तरफ। Next is remain positive. Yes, ये उन लोगों के लिए जो टोटली सिंगल है लाइफ में, उनकी लाइफ में कोई नहीं है, तो अपनी लाइफ में पॉजिटिव रहिए, आपको डेफिनेटली पार्टनर मिलेगा। अपनी लाइफ को दूसरे लोगों के साथ कंपेयर मत कीजिए। मैं हमेशा अपने चैनल पे ये बात करती हूँ कि अगर आप सिंगल हैं और आपको टेंशन है कि शादी कब होगी, पार्टनर कब आएगा, लवर कब आएगा या सक्सेस कब मिलेगी, ठीक है, टेंशन लेने से कुछ नहीं होगा। टेंशन से मज़ीद आपकी जो हेल्थ है वो और you know problem में होगी। अब लोग कहेंगे ये हमारे कंट्रोल में नहीं होता, लेकिन जब आप सोचते हैं तब तो कंट्रोल में होता है ना, अपने माइंड को आप खुद कंट्रोल में करते हैं। तो आप क्यों ना पॉजिटिव सोचें, क्योंकि यहाँ पे बोला ही यही जा रहा है रिमेन पॉजिटिव, तो क्यों ना पॉजिटिव सोचें। नेगेटिव भी तो सोच रहे हैं ना, अपने आप को हर्ट कर रहे हैं, मेंटली अपने आप को डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो क्यों ना पॉजिटिव सोचें। सोचना तो जैसे कैसे है, तो जिस वक्त नेगेटिव सोच आ रही होती है उस वक्त अपने आप को चेंज करें, क्विक करें, जल्दी से स्विच चेंज करें पॉजिटिव की तरफ कि अच्छा ठीक है, आज नहीं हुआ तो कल हो जाएगा, आज नहीं तो कल, आज नहीं तो कल, कल है ना, एक होप है, एक उम्मीद है, ठीक है। तो ये आपकी रीडिंग है, Like share and subscribe. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। Bye guys.